अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम है Digestion In Cockroach, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। अगर cockroach के अंदर देखा जाए तो इसका जो digestive system है वो tubular है। Tubular का मतलब कि इसके पास माउथ होता है जिससे वो इंजेशन करता है, और एनस होता है जिससे वो ईजेशन करता है। ईजेशन का मतलब जहाँ से अनडाइजेस्टिव फूड को बाहर निकालता है वो ईजेशन है, और जहाँ से वो खाना खाता है वो है माउथ, जहाँ से वो इंजेशन करता है। अगर digestive system को गौर से देखा जाए तो इसका सबसे पहला पार्ट आता है माउथ। माउथ के बाद आता है एसोफेगस। एसोफेगस के साथ अगर देखा जाए सलाइवरी ग्लैंड्स हैं। उसके बाद आता है crop, crop के बाद आता है gizzard. अब ये जो gizzard, crop, salivary gland, oesophagus और माउथ, इसको कहते हैं they are called foregut. सबसे पहला part they are called foregut है। उसके बाद आता है hepatic caecae, ये आपको नालियाँ नज़र आ रही हैं छोटी छोटी सी। और इसके बाद ये है जिसको stomach का नाम दिया जाता है, mesenteron है। और hepatic और mesenteron ये दोनों आ जाता है mid gut के अंदर, mid gut. आगे आता है एलियम, कोलोन, रेक्टम और एनस, इसको नाम देते हैं they are called hind gut. मतलब अगर देखा जाए इसका digestive system वो डिवाइड है तीन पार्ट्स के अंदर, एक है foregut, mid gut और hind gut. जो foregut है वो फर्दर मैनी पार्ट्स से कंपोज होता है। एक का नाम है माउथ, एक का नाम pharynx, एक का नाम crop और एक का नाम के gizzard है। Mouth cavity को देखा जाए जो फूड है ये डिवाइडेड होता है स्मॉल पीसेस के अंदर, और जो इसको तोड़ता है उसका नाम मैंडिबल है। इसका जो जबड़ा ना मैंडिबल, उसके ज़रिए से ये खुराक को छोटे छोटे पीसेस में डिवाइड करता है। इसी तरह जो खुराक के अंदर स्टार्ची मैटर है, जो स्टार्च है, वो हाइड्रोलाइज होता है, उसको भी तोड़ा जाता है, और तोड़ने वाली जो चीज़ है उसको नाम दिया जाता है they are called saliva. और saliva secrete करने वाला सलाइवरी ग्लैंड है, और सारे सलाइवरी ग्लैंड कहाँ पे मौजूद होते हैं, thorax region के अंदर। तो जो thorax region है वहाँ पे सलाइवरी ग्लैंड मौजूद है, और सलाइवरी ग्लैंड से saliva secrete होता है, जिसका काम क्या, स्टार्ची मैटर को हाइड्रोलाइज करना। अब इसी के बाद ये सारी खुराक जो टूट चुकी है आगे जाएगी pharynx के पास। ये ऐसी ट्यूब है जो ट्रांसफ़र करेगी उस फूड को जो पार्शली डाइजेस्ट हो चुकी है। किसको भेजेगी, एसोफेगस को और crop को। और जैसे ही mouth cavity से pharynx के पास जाएगी तो pharynx आगे ट्रांसफ़र कर देगी crop के पास। ये crop है। इस crop का काम क्या होता है, स्टोर कर लेना पार्शली डाइजेस्टेड फूड को, कुछ वक्त के लिए अपने पास स्टोर कर देना, और फिर ट्रांसफ़र कर देना पार्शली डाइजेस्टेड फूड को किसके पास, gizzard के पास। ये जो पार्ट है they are called gizzard है। Gizzard का काम होता है ग्राइंड करना फूड को, फूड को और ज़्यादा डिवाइड करना, तकसीम करना, ग्राइंड कर देना। ये काम किसका है, gizzard का है। और इसी के बाद ये जो खुराक है, जो पार्शली डाइजेस्टेड फूड है, ग्राइंड होने के बाद आगे ट्रांसफ़र कर दी जाता है mid gut के पास। और mid gut के पास कहाँ से जाती है, gizzard से जाती है।
अब mid gut से अगर देखा जाए तो mid gut फर्दर डिवाइडेड है या फर्दर कंपोज है दो पार्ट से। एक है ना mesenteron है, ये देख रहे हैं नाली, they are called mesenteron है, और आगे छोटे छोटे जो धागे निकले they are called hepatic caecae है। ये जो आपको लंबी सी नाली नज़र आ रही है जिसको stomach भी कहते हैं, इस नाली की पहचान शॉर्ट नैरो ट्यूब है। ये जो आपको छोटे छोटे धागे नज़र आ रहे हैं, जो short finger like hollow tubes है, इसका नाम hepatic caecae है। दोनों का शॉर्ट क्वेश्चन आता है, इससे मैंने डिफरेंस किया हुआ है। Mesenteron शॉर्ट नैरो ट्यूब है ये वाली, और इसके साथ ये जो आपको नज़र आ रहे हैं ये फिंगर लाइक होलो ट्यूब्स है, जिसका नाम का नाम क्या है, hepatic caecae है। hepatic caecae का एक ही काम है, सिक्रीट करना एंजाइम को, एंजाइम को खारिज करना mesenteron के अंदर। यहाँ से सारे एंजाइम इसके अंदर दाखिल किए जाते हैं और यहाँ पर क्या होता है, कंप्लीट फूड digestion होगी, टेक्स प्लेस होगी बाय एंजाइम्स, और ये सारे एंजाइम्स कहाँ से आए हैं, hepatic caecae से आए हैं, और सारी digestion कहाँ पे होगी, mesenteron के अंदर होगी। इसी के बाद mid gut से खुराक आगे चले जाएगी hind gut के पास, जो फर्दर मैनी पार्ट्स रखता है। एक का नाम इलियम कोलोन है, एक का नाम रेक्टम है और एक का नाम क्या एनस है। जितनी भी खुराक डाइजेस्ट हो चुकी है उसको अब्जॉर्ब किया जाएगा, इवन पानी को भी अब्जॉर्ब किया जाएगा। ये सारी अब्जॉर्प्शन कहाँ पर होती है, इलियम और कोलोन के अंदर। बाकी जो अनडाइजेस्टेबल फूड है वो आगे चला जाएगा पखाने की शक्ल में, उसका नाम क्या है, रेक्टम है। रेक्टम क्या करेगा, इनडाइजेस्टेबल फूड को टेम्परेरी स्टोर कर लेगा, कुछ वक्त के लिए स्टोर कर लेगा, और फिर वो टेम्परेरी स्टोर किया हुआ इनडाइजेस्टेड फूड एनस आखिरी सुराख से बाहर खारिज कर दिया जाएगा, रिमूव कर दिया जाएगा इनडाइजेस्टेबल फूड को फीसिस के फॉर्म में, और इस प्रोसेस को नाम देते हैं they are called egestion है। तो ये बड़ा आसान और सिंपल सा टॉपिक था, एज it is ही लिखेगा, इंशाल्लाह आपके नंबर नहीं कटेंगे। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।